है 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 तो पिछले वीडियो में हम लोग ने कुछ बार डिजीज के बारे में पढ़ा था और आज इसे बीमारिया को पढ़ेंगे जो बेसिवली बैक्टरिया से प्रती है अर्था जीवारू से खेलती है तो उन वीमारियों के बारे में आज हम लोग अर्धन करेंगे तो जीवारू हमारे लिए लापदायक तो हैं लेकिन कहीं न कहीं वह बहुत ज्यादा नुक्सान दायक भी हैं तो इस वीडियो में हम यहीं बात देखेंगे कि वह कैसे हमको आनी पहुचाते हैं तो आज का वीडियो इसी परवेश्ट है तो चलते हैं इस वीडियो को फड़ा सा और क्लेरिफाइट लगाए लग्षण होगा और प्लान किया जाएगा एक बीमारी आई थी जिसको हम लोग टीबी कहा देती है वो बीमारी पहले बहुत जबी थी आजकल बहुत कम हो गई है क्योंकि टीबर क्लोसिस कि है बेसिकली पैक्ट्रिया के द्वारत आता है इंगे वी हैव डेट हम लोग देखते हैं यह बीमारी कि इसमें प्राइरंबिक लख्षड खांसी कहीं होते हैं अर्था प्रूव्यक्ति खांसता है और खांसते खांसते उल्टिक के साथ में वह हलका ब्लड का भी जिस छोड़ देता है और जब ब्लड कर या थुक के रूप में बाहर जब चले आते हैं तो उसको हम लोग ट्यूबर क्लोसिस कह देते हैं बहुत ही खतरनाक बीवानी होती है फेफ़ड़े बहुत ज्यादा प्रफावित होते हैं फेफ़ड़े खतम जाते हैं ऑक्सीजन लेने की छमता को रिड् सब्सक्राव है उसको बिस्ताव तो समाइब को भूरित करिकलो फेफ़ड़नी है कि הןी और इनदें के मादयम से जो हब ऑसी यह दर मीमारी को थ्यूंट परदेंगे उसके माल थेमसी ये बीमारी इनहेल करती है और जब खांस ने शीक नहीं पर इत्यार ये ड्रॉपलेट्स के रूप में आते हैं और जब ये खांसी होती है तो बीमारी जो होती है कि इसमें कुछ पॉइंट्स को मैं पढ़ा रहा हूं उसको कुछ पॉइंट्स मैं लिखवा वी दिया है सबसें पहली बात की पेशिंट को आईसोलेट किया जाए आइसुलेशन ऑफ पेशेंट को दूसरा जो वेक्ति प्रापर डिस्पोजर अब सर्टल नाशल डिस्चार्ट को अच्छिकने और खासने की जगा जो है उसको इत प्रापर एरिये की तौर पर रखा जाया वही पर रिस्चार्ज किया जाए उसको फेका है इस्तिवाल करना है वो सभी एंटिबाइटिक्स डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से ही दिये जाए और निकिसी मीडियूम से ना ठीक है अब इस्टुरेंट बाता की है दूसरी नंबर मिमारी की जिसको यह कॉमनली हमगों कॉल्रा करते हैं कॉल्रा जो है बेसिकली इस रिफ्ट्री और कॉल्रा नामक वैक्ट्रीया से फ्लता है और यह बेक्ट्रीया है हमारे लिए बहुत ही नुक्सांद आइं और इसको फैलने में ज्यादा समय नहीं लगता अच्छा है अंटे की लिए रीट कि यह निकित का यह यह जो बीमारी फ्लती है वो कैसे फ्लत अर्थात बासी वो जंग और दुदू दूसित जंग के मात्म से यह वीमारी कॉल्वराफ करती है था सब्सक्राइब के दिनों में बैक्ट्रियल और वाइरल और फंगल यह जितने भी इंफेक्शन होते हैं वह काफी ज्यादा हफ्तर को जाते हैं क्योंकि इनका इंक्यूवेशन पिरियेट बहुत ही अच्छा होता है तो इन सिंटाम्स में देखें तो मेंटिंग आरिया तो इस मसासब वाद की बोजन को घरम करके खिलाए जाए पानी की वैल करके दिया जाए आंटिवैस्टिक और वैक्सिन भी दिये जाए और साथ में जो डोमेस्टिक से इसका भी तिहां रखाए और वाटर सप्लाइश में सब्सक्राइब दी जाए पेसेंट पोड़ अब सब्सक्राइब बात आती है टेटनस के लिए टेटनस पुलस्टेडियों टेटनाइज नमक से होता है चार से लगता है इसको खालने में डारेक्ट इंटी प्रेटने रमांट फोंदी इस यह धूल दब अगरा से आकर के हमारे शरीर के उपर में लगता है इसमें सबसे पहल को में दर्दूमा को सब्सक्राइब कर दो सबसें पर्शेंट आता है इसके खाव तो साफ किया जाए और टेट्वेश का इंजेक्शन इसको समय दर्शाम पर अंतराल पर इसको बिलनाए जाए कि चौधार सिखली कि ट्रेपो नीमा पैलीडियम इन फैलता है और प्लासेंटा के माध्यम से मदर से चाइल्ड में भी कोने की संफ़ना रहती है इसमें फ्लू जैसे रक्ष्ण होते हैं इंद्लेजिए विमारी होती है कि स्कीन रैसेस हो जाएंगे एर लॉस कर जाएंगे और जो जोएंट्स होंगे अर्था जो गांट होंगे इसमें क्या होगे स्वैलन आजाएगी आठ में सुजन आजा रहती है इसमें कुछ नहीं है एंटिवाइटिवी आजाए और भी प्रिकॉसों से लिए नहीं समाज़ता होता है पांचवाय टाइफाइट का नाम बहुत जल और बुसित बोजन के माध्यम से होता है इसमें कॉंस्टन्ट हाइट रहेगा पुरा शरीर जर्द करेगा साथ में ही शरीर में भी दर्द होगा और लिवर भी सरी से वर्क नहीं करता है एंटिवाटिक वैक्सीन और वाटर दिया जाएज है और कॉमुनिटी अस्क्रप अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे पॉल्स पॉलियों निजसन के लिए तो पॉल्स पॉलियों प्रोग्राम के लिए बात करेंगे तो थैंक्स है वन एश्टे